भारत से भगोडा गोशित हुए बिजनिसमेन विजय मालिया को बड़ा धटका लगा है। कोट ने ये भी कहा है कि इस मामले को खत्म करने के लिए दोनों पक्ष किसी एक रकम पर सहमत हो। आपको बता दें कि भारत से भागे हुए विजय मालिया पर भारतिय बैंकों के करीब 9000 करोड का कर्ज है। इसके अलावा विजय मालिया भारत दोरा प्रतिय और पित किये जाने के खिलाब भी केश लड़ रहा है। आपको बता दें कि विजय मालिया के खिलाब स्टेट बैंक ओफ इंडिया के साथ साथ 13 भारतिय बैंकों का 9000 करोड रुपे का कर्ज है। कर दो कर दो कर दो कर दो कि यृष्ट करन मेंकों कर